Hello friends, welcome to Roshan Ki class यूट्यूब चैनल। आप सभी का आज की इस वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे विज्ञान विषय की पाठ्य योजना, जिसका उप विषय है भौतिक विज्ञान। वैसे कक्षा आठ में कोई उप विषय नहीं होता, लेकिन यहाँ पे मैंने कैटेगराइज करने के लिए यहाँ पे भौतिक विज्ञान लिख दिया है, जिससे आप लोगों को अगर भौतिक विज्ञान से रिलेटेड पाठ्य योजना बनानी है तो आज की वीडियो देख के आप आराम से बना सकते हैं। और यहाँ पे कंप्लीट मैंने पाठ्य योजना बनाई हुई है, जिसको कहते हैं फुल लेसन प्लान। तो अगर पूरी वीडियो देखने के बाद आप लोगों को लगे कि वीडियो अच्छी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और रेगुलर बेसिस पे अगर आप लोगों को डेली बेसिस पे मॉर्निंग में या फिर इवनिंग में या फिर नाइट में कभी भी आप लोगों को कमेंट करना है तो आप कमेंट कर सकते हैं। किसी भी पाठ्य योजना की ज़रूरत है या फिर किसी भी माइक्रो टीचिंग से रिलेटेड कोई भी कंटेंट आपको चाहिए तो आप कभी भी चौबीस घंटे में ट्वेंटी फोर इंटू सेवन कभी भी आप कमेंट कर सकते हैं। मैं आप लोगों का रिप्लाई तुरंत करूँगा और एक से दो दिन के अंदर आप लोगों के जो रिक्वेस्ट होंगे, जिस पाठ्य योजना की आपको ज़रूरत होगी, वो रोशन की क्लास यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैं बना के आप लोगों तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करूंगा। सिर्फ आपको एक काम करना है, क्योंकि काफ़ी लोग यहाँ पे कमेंट तो कर देते हैं, मैं उनकी वीडियो बना के अपलोड भी कर देता हूँ, लेकिन वो लोग कहते हैं कि सर आपने मेरी वीडियो नहीं बनाई, क्योंकि वो लोग सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन नहीं दबाते हैं। जब सब्सक्राइब करें करेंगे आप नीचे लाल कलर का जो सब्सक्राइब बटन उस पर क्लिक करेंगे तो बेल आइकन आएगा, उसको दबा के ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, जिससे आपके द्वारा मांगी गई वीडियो जब मैं अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए और आपको पता चल जाए कि आपकी वीडियो अपलोड हो गई है। ठीक है दोस्तों, तो अब चलते हैं, देखते हैं आज की पाठ्य योजना। आप देख सकते हैं कि पाठ्य योजना संख्या लिखी गई है थर्टी एट, यानी कि अड़तीस, यानी कि विज्ञान की आज अड़तीसवीं पाठ्य योजना रोशन की क्लास यूट्यूब चैनल पे अपलोड हो रही है। इसके पहले आप लोगों को सैंतीस पाठ्य योजनाएँ विज्ञान विषय की देखने को मिल जाएंगी। अलग अलग विषय की टोटल मिला के दो सौ से ढाई सौ लेसन प्लान आप लोगों को रोशन की क्लास यूट्यूब चैनल पे मिल जाएंगे। तीस के आसपास माइक्रो टीचिंग से रिलेटेड वीडियोज़ मिल जाएंगी आप लोगों को, तो उससे आप लोगों को काफ़ी लाभ होगा। अगर इसके अलावा भी आप लोगों को चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं, बिल्कुल आप लोग फ्री हैं। इसके बाद आपको विद्यालय का नाम लिखना होता है। क्लास है हमारी आज की एट्थ क्लास के लिए ये पाठ्य योजना बनाई जा रही है। वर्ग है ब, यानी कि सेक्शन बी में हम पढ़ाने के लिए जाएंगे इस चैप्टर को कक्षा आठ के। आपका जो भी क्लास होगा, मतलब जो भी वर्ग होगा वो लिखिएगा। विषय विज्ञान है, उप विषय भौतिक विज्ञान है। कालांश यानी कि पीरियड है थर्ड, तृतीय। अवधि पैंतीस मिनट का। दिनांक लिखना होता है, जिससे ये पता चलता है कि आपने कौन सी पाठ्य योजना किस डेट में पढ़ाई थी। इसके बाद आप देख सकते हैं हमारा आज का प्रकरण है घर्षण बल। यहाँ पे घर्षण लिखा गया, Friction, तो यहाँ पे घर्षण है, इसको आप घर्षण बल के रूप में भी आप बना सकते हैं। नेक्स्ट आपका है यहाँ पे अगली हेडिंग सामान्य उद्देश्य। इसमें आपका जो विषय होता है और उप विषय होता है उसको पढ़ाने से बच्चों में किन किन चीज़ों का आप डेवलपमेंट करना चाहते हैं उसके बारे में यहाँ पे सामान्य उद्देश्य में लिखना होता है। कम से कम चार से पाँच पॉइंट और मैक्सिमम आठ से दस पॉइंट।
तो इसमें देखिए पहला पॉइंट है विद्यार्थियों में विज्ञान विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना, दूसरा पॉइंट है विद्यार्थियों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास करना, तीसरा पॉइंट है विद्यार्थियों में तर्क शक्ति का विकास करना, चौथा पॉइंट है विद्यार्थियों को भौतिक विज्ञान की उपयोगिता बताना, पांचवा पॉइंट है विद्यार्थियों की कल्पना शक्ति का विकास करना। नेक्स्ट है आपका विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्य में यहाँ पे भी आप कम से कम दो से तीन पॉइंट, मैक्सिमम चार से पाँच पॉइंट लिख सकते हैं। विशिष्ट उद्देश्य में वो पॉइंट लिखे जाते हैं जैसे आपका जो टॉपिक है, जैसे हमारा आज का टॉपिक है घर्षण। घर्षण को पढ़ाने के बाद बच्चे में क्या क्या नॉलेज डेवलप होगा उसके बारे में यहाँ पे लिखना होता है। तो यहाँ पे देखिए पहला पॉइंट है विद्यार्थी घर्षण के गुणों को जान सकेंगे। दूसरा पॉइंट है विद्यार्थी घर्षण संबंधी ज्ञान का प्रयोग दैनिक जीवन में कर सकेंगे। तीसरा पॉइंट है विद्यार्थी घर्षण के उदाहरण को पहचान सकेंगे। चौथा पॉइंट है विद्यार्थी घर्षण का प्रत्यास्मरण कर सकेंगे। नेक्स्ट हेडिंग है यहाँ पे सहायक सामग्री। सहायक सामग्री में उन सभी चीज़ों के बारे में लिखना होता है जिसकी सहायता आप शिक्षण कार्य करते समय पैंतीस मिनट या फिर चालीस मिनट की क्लास में लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए चौक, डस्टर, लपेट श्यामपट्ट, संकेतक, चार्ट आदि या इस तरीके से लिखा जा सकता है। पूर्व ज्ञान में लिखना है विद्यार्थी घर्षण के विषय में सामान्य जानकारी रखते हैं। नेक्स्ट आता है लेसन प्लान का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न किसी भी लेसन प्लान की जान होती है, क्योंकि प्रस्तावना प्रश्न बनाते समय ही आपको थोड़ी सी बारीकियां समझनी होती हैं और एग्जामिनर भी प्रस्तावना प्रश्न ही देखता है कि बच्चे का कितने अच्छे तरीके से आपने प्रस्तावना निकाला हुआ है। यहाँ पे तीन कॉलम बनाना होता है, क्रम संख्या, छात्राध्यापक क्रियाएं और विद्यार्थी क्रियाएं। छात्राध्यापक की जगह लड़की हैं तो छात्राध्यापिका हो जाएगा। कम से कम तीन प्रश्न पूछ के अपना प्रकरण निकलवा सकते हैं, मैक्सिमम चार से पाँच प्रश्न पूछा जा सकता है अपना प्रकरण निकलवाने के लिए। और इसमें प्रश्नों के क्रम में क्रमबद्धता होनी चाहिए, यानी कि पहले प्रश्न का जो उत्तर आएगा उससे दूसरा प्रश्न बनेगा, दूसरे प्रश्न का जो उत्तर आएगा उससे तीसरा प्रश्न बनेगा। और इसमें प्रश्न जो आप बनाएंगे वो बच्चों के पूर्व ज्ञान के स्तर के ऊपर ही आधारित होना चाहिए। तो इसमें देखिए पहला प्रश्न है, छात्र छात्रों हम एक स्थान से दूसरे स्थान पर कैसे जाते हैं? तो बच्चे बता देंगे बाइक से, स्कूटर से, रेलगाड़ी से, कई चीज़ें यहाँ पे आंसर मिलेंगी। इसके बाद आप अगला प्रश्न बनाइए इनमें से कोई उठा के, बाइक चलाते समय कोई सामने आ आता है तो बाइक कैसे रोकते हैं? तो बच्चे बता देंगे ब्रेक लगा के। तीसरा प्रश्न फिर बनेगा, ब्रेक लगाने पर गाड़ी किस कारण रुकती है? तो बच्चे बता देंगे घर्षण बल के कारण। अब उनको घर्षण के बारे में सामान्य जानकारी तो थी तो इतना तो बता देंगे, लेकिन घर्षण बल के बारे में आप पूछेंगे विस्तारपूर्वक तो बच्चे विस्तारपूर्वक नहीं बता पाएंगे। ये प्रश्न उनके लिए हो जाएगा समस्यात्मक प्रश्न। जैसे समस्यात्मक प्रश्नों का अपना उद्देश्य कथन आप बोलेंगे, विद्यार्थियों आज मैं आप सभी को घर्षण के बारे में विस्तारपूर्वक बताऊंगा। अब बच्चों को पता चल गया कि वो क्या चैप्टर पढ़ने वाले हैं, तो आप प्रस्तुतिकरण यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हैं अपना। प्रस्तुतिकरण में टोटल पाँच कॉलम बनाना होता है। शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापक क्रियाएं, लड़कियां तो छात्राध्यापिका क्रियाएं, छात्र क्रियाएं, शिक्षण विधियाँ और श्यामपट्ट कार्य। पहला इसमें शिक्षण बिंदु में पॉइंट है घर्षण बल। थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ जिससे आप लोगों को देखने में आसानी हो। घर्षण बल का विकासात्मक प्रश्न फिर बनेगा यहाँ पे, मेज पर रखा चौक ढकेलते हुए यह चौक कितनी दूर जाएगा? तो बच्चे बता देंगे थोड़ी दूर जाएगा। फिर दूसरा प्रश्न है, चौक थोड़ी दूर जाकर क्या हो जाएगा? तो बच्चे बता देंगे रुक जाएगा। फिर तीसरा प्रश्न, चौक क्यों रुक जाएगा? ये समस्यात्मक है, ये नहीं बता पाएंगे, ये प्रश्नोत्तर विधि था, तो यहाँ पे प्रश्नीकरण विधि लिख दीजिए। इसके बाद यहाँ पे उसका स्पष्टीकरण दीजिए। स्पष्टीकरण में देख लीजिए दिखा गया है, जब कोई वस्तु किसी सतह पर गति करती है तो उसकी गति के विरुद्ध एक बल कार्य करता है जिसे घर्षण बल कहते हैं। इसी बल के कारण चौक रुक जाता है।
छात्र वाले कॉलम में लिखिए, छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। ये स्पष्टीकरण विधि थी तो स्पष्टीकरण विधि लिख दीजिए और श्यामपट्ट पे जो घर्षण बल है उसके बारे में लिख दीजिए। जब कोई वस्तु किसी सतह पर गति करता है तो उसकी गति के विपरीत एक बल कार्य करता है जिसे घर्षण बल कहते हैं। उसके बाद यहाँ पे बहुत प्रश्न पूछ लीजिए बच्चों से। पहला प्रश्न, घर्षण के लिए कम से कम कितनी वस्तुओं की जरूरत होती है? तो बच्चे बता देंगे दो वस्तुओं की। भाई दो वस्तु होंगी तभी तो घर्षण होगा। एक अकेली अकेली वस्तु हवा में उड़ रही है तो भी हवा और उस वस्तु के बीच में दो वस्तुएं होंगी, उस पर तब पर भी घर्षण बल कार्य करेगा। ठीक, दूसरा प्रश्न यहाँ पे है, घर्षण बल गति कर कर रही वस्तु के किस दिशा में लगता है? तो बच्चे बता देंगे विपरीत दिशा में। ये प्रश्नीकरण विधि थी तो प्रश्नीकरण विधि लिख दीजिए। उसके बाद अब अगले शिक्षण बिंदु पे चलते हैं। अगला शिक्षण बिंदु है यहाँ पे घर्षण के लाभ और हानि, विकासात्मक प्रश्न। घर्षण बढ़ाने के लिए दो उदाहरण बताइए दीजिए। तो बच्चे बता देंगे घर्षण बढ़ाने वाले दो उदाहरण हैं यहाँ पे गाड़ी के पहियों और जूतों की तली जो है उसका सड़क पे चलना, जिससे घर्षण बल के कारण हमको बल लगाना पड़ता है। दूसरा प्रश्न है, घर्षण से होने वाले लाभ व हानि के बारे में बताइए। ये नहीं बता पाएंगे बच्चे, समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। प्रश्नीकरण विधि थी तो प्रश्नीकरण विधि लिख दीजिए, फिर स्पष्टीकरण इसका दीजिए। घर्षण बल के लाभ, पहला पॉइंट, घर्षण बल हमें पृथ्वी की सतह पर चलने में सहायता प्रदान करता है। दूसरा यहाँ पे पॉइंट, कागज़ पर पेन द्वारा लिख लिखना घर्षण के कारण ही होता है। घर्षण नहीं हो तो कागज़ से पेन पे नहीं लिख पाएंगे, वो सरक जाएगी। छात्र वाले कॉलम में लिखिए, छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। श्यामपट्ट पे शिक्षण विधि में लिखिए स्पष्टीकरण विधि और मुख्य बिंदु लिखिए, हमारे जीवन में घर्षण बल के विभिन्न लाभ और हानियाँ होती हैं। यहाँ पे पॉइंट वाइज लिख दीजिए। घर्षण की वजह से ही हम चौक के द्वारा श्यामपट्ट पे लिख पाते हैं। इसके बाद फिर से यहाँ पे हानि के बारे में बता दीजिए। पहला पॉइंट है हानि का, घर्षण के कारण गति करती हुई वस्तु की ऊर्जा की काफ़ी मात्रा ऊष्मा ऊर्जा में व्यय हो जाती है। दूसरा पॉइंट है घर्षण के कारण वस्तुओं का घर्षण बिंदु घिस जाता है। तीसरा पॉइंट है घर्षण बल के कारण वस्तु को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में ज़्यादा बल लगाना पड़ता है। छात्र वाले कॉलम में लिखिए, छात्र छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। स्पष्टीकरण विधि थी तो स्पष्टीकरण विधि लिख दीजिए। अब यहाँ पे हमारा प्रस्तुतिकरण समाप्त होता है। अब आता है हमारे यहाँ पे मूल्यांकन प्रश्न। मूल्यांकन प्रश्न में यहाँ पे कम से कम एक से दो प्रश्न और मैक्सिमम तीन से चार प्रश्न पूछा जा सकता है। तो इसमें देख लीजिए दो प्रश्न पूछा गया। पहला प्रश्न है घर्षण को अंग्रेजी में क्या कहा जाता है। दूसरा प्रश्न है घर्षण बल क्या कह क्या करता है। और लास्ट में आता है हमारा गृह कार्य। गृह कार्य बच्चों को घर से लिख के ले आने के लिए या फिर याद करके ले आने के लिए दिया जाता है कार्य। यहाँ पे दो प्रश्न दिया गया, इसमें भी घर्षण बल किसे कहते हैं लिख कर लाना है। दूसरा प्रश्न है घर्षण बल के पांच लाभ लिख कर लाना है। तो अपनी कॉपी में ये होमवर्क बच्चे नोट करेंगे। आप जब होमवर्क दीजिए उसको श्यामपट्ट पे भी लिख दीजिए, जिससे बच्चे आराम से उसको देख के नोट कर सके। फिर भी क्लास में आप घूम के देख लीजिए कि किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है होमवर्क नोट करने में। अगर दिक्कत हो रही है तो उसको सहायता दीजिए, होमवर्क नोट कर ले वो आसानी से बच्चा। तो आप सभी को पता है कि गृह कार्य हमारा लास्ट पॉइंट होता है लेसन प्लान का।
इसी के साथ हमारा आज का lesson plan समाप्त होता है। अगर आप लोगों को आज का lesson plan पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। और रेगुलर बेसिस पे आप लोगों को अगर lesson plan के से रिलेटेड किसी भी विषय का आप लोगों को lesson plan चाहिए किसी भी क्लास का, तो आप लोग Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल पे जाके कमेंट कर सकते हैं। मैं एक से दो दिन के अंदर आप लोगों के lesson plan बना के अपलोड कर दूंगा Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल पे। सिर्फ आपको Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है। नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ बटन आ रहा होगा, उस पर क्लिक करके जैसे ही सब्सक्राइब करेंगे एक बेल आइकन आएगा, उसको दबा के ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, जिससे मैं जो वीडियो अपलोड करता हूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।